हेलो स्टूडेंट, आप सभी का एक बार से फिर से स्वागत है मेरे channel G K with R D sir. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं अशोक के बारे में, जो पार्ट टू है उसके अंदर हम अशोक के बारे में और थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैंने अशोक के पार्ट वन में काफ़ी चीज़ें आपको बताई हैं, उसमें अभिलेख, शिलालेख, ये सारी बातें मैंने आपको बताई हैं, इसके फादर, इसकी बेटी और ये जो इसके बारे में तकरीबन सारा पॉइंट मैं वहाँ पर समझा चुका हूँ। प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखें। और इसके बाद अगर कोई स्टूडेंट इस चैनल के ऊपर इसी वीडियो को देख रहे हैं तो इससे पहले जितनी वीडियो देखी है उसको जरूर देखें, कंटिन्यूटी बना के रखें। और ये है यहाँ पे आप इस वीडियो को लाइक भी कर दें, शेयर भी करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इस बेल आइकन का जो बटन है उसको भी दबा दें ताकि इसी तरह की जो फर्दर नोटिफिकेशन आपको जब भी वीडियो अपलोड होगी तो आपको मिलती रहेंगी। तो आइए जी अपने वीडियो को अब हम स्टार्ट करते हैं। तो मैंने इससे पहले जी आपको शिलालेख के बारे में बताया था, वो चौदह थे। इसी तरह से जो स्तंभ लेख थे वो थे सात। तो स्तंभ लेख क्या होते हैं कि एक बड़ी सी पिलर के ऊपर कोई चीज़ों को लिखवा देना, पत्थर के पिलर के ऊपर कोई चीज़ों को लिखवाना, वो अशोक को, अशोक ने इसको स्तंभ लेख के कैटेगरी में रखा है। तो ये टोटल थे सतारह। तो ये लिखे गए थे ज़्यादातर ब्राह्मी लिपि के अंदर। मैंने आपको बताया था ग्रीक, अरमाइक और खरोष्टी और ब्राही, ये चार लिपियां थी जिसके अशोक के टाइम पे चलती थी। तो मैक्सिमम जो लिपि चलती थी वो थी जी आपकी ब्राह्मी लिपि, जो उत्तर भारत, साउथ इंडिया, नॉर्थ, ये सारी प्रदेश में यहाँ पे चलती थी। तो ये अलग अलग अभिलेख हैं जिसके बारे में हम देखते हैं, इसके बेस पे काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। तो पहला क्वेश्चन आता है जी आपका प्रयागराज, जो प्रयागराज इलाहाबाद का जो अभिलेख है इसको हम प्रयाग स्तंभ लेख के बारे में इसको बोलते हैं। ये पहले कौशाम्बी में स्थित था। तो अकबर के टाइम पे जब आपको अकबर, आपको पता है कि सोलहवीं शताब्दी में आने वाला अकबर जो है ये क्या करता है जी, वहाँ पे इलाहाबाद के किले में इसको स्थापित करता है, क्योंकि कौशाम्बी ये था जो यूपी में इलाहाबाद से थोड़ा सा दूर है, तो इसको वह इलाहाबाद के किले में स्थापित किया जाता है, इसको उठा के वहाँ से। तो दिल्ली और टोपरा का जो भी दिल्ली टोपरा वाला अभिलेख है ये क्या था जी, यह स्तंभ लेख फिरोज शाह तुगलक के द्वारा, तुगलक डायनेस्टी के अंदर तुगलक आता है, फिरोज शाह तुगलक, ये क्या करता है अंबाला के पास एक प्लेस है टोपरा से वह स्तंभ लेख दिल्ली में लेकर वहाँ पे स्थापित करता है। तो दिल्ली मेरठ, एक ए, मेरठ के अंदर एक अभिलेख स्थित था जिसको फिरोज शाह तुगलक ने इसको उठाकर फिर दिल्ली में स्थानांतरित करते हैं। इसी तरह से ए, फिर था जी रामपुरबा वाले, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रामपुरबा, यह है चंपारण, बिहार के चंपारण में, आपको पता है चंपारण आंदोलन भी हुआ था गांधी जी के टाइम पे, तो वहाँ पे था। तो इसकी खोज अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में का, कार्लाइल के ने की थी, तो ये याद रखना है। उसके बाद क्योंकि यही अभिलेख था जहाँ पे आपको एक ना देखोगे तो वो नंदी बैल सा बैठा हुआ है, वहाँ पे ये रामपुरबा वाला अभिलेख है ये, ठीक है जी। तो लोरियाल ऑरेज ये भी चंपारण में था जी, लोरियाज नंदगढ़ चंपारण के, ये तीन चार अभिलेख वहाँ पे चंपारण में आपको मिलते हैं, जहाँ पे मोर का चित्र आपको लोरियाल नंदगढ़ तो में आपको देखने को मिलता है। कौशाम्बी का भी जो अभिलेख था इसको रानी का अभिलेख बोला जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रानी का अभिलेख किसको बोला जाता है, कौशाम्बी अभिलेख, मतलब इलाहाबाद वाले अभिलेख को हम रानी का अभिलेख भी बोलते हैं। तो अशोक का सबसे छोटा अभिलेख था रुमनदेई। रुमनदेई कहाँ पे, नेपाल में, जहाँ पे इन्होंने टैक्स की कमी की थी, क्योंकि जब ये लुम्बिनी में धम्म यात्रा पे था, धम्म क्या था जी, धर्म के प्रचार के लिए जब नए कानून बनाए हुए थे, तो जब ये जाता है तो वहाँ पे अशोक क्या करता है जी, वहाँ पे जो टैक्स की जो रेट होती है उसको घटा देता है और वहाँ पे एक छोटा सा अभिलेख वहाँ पे बनाया जाता है, जिसको रुमनदेई का अभिलेख बोला जाता है। ये सात अभिलेखों में सबसे छोटा अभिलेख था। तो उसके बाद अभिलेख जो अशोक का सातवां अभिलेख है, ये सबसे लंबा अभिलेख है, क्योंकि इसमें मोर इसमें मोर की मूर्ति के बारे में बात की गई है, तो ये बात आपने याद रखनी है। तो उसके बाद प्रथम प्र, प्रथम पृथक शिलालेख की यह घोषणा है कि सभी मनुष्य मेरे बच्चे हैं। तो आपको पता है पहले शिलालेख जो बनवाया था सबसे पहले वाला, उसमें क्या इसने बोला था कि सारे बच्चे और जो ये मनुष्य है ये सारे क्या है मेरे बच्चे हैं, तो इस तरह से इन्होंने बताया था। तो अशोक ने क्या किया था, शारे कुना नामक कंधार में अभिलेख बनवाया था। कंधार अभिलेख है जिसको जिसको दो लैंग्वेज में बनाया गया था, अरमाइक और ग्रीक। मैंने बताया था अफगानिस्तान वाले एरिया में ग्रीक और अरमाइक नामक की लैंग्वेज चलती थी लिपि, और वहाँ पे कं, जिसको कंधार, कंधार आपको पता होगा पहाड़ियाँ हैं जी, कहाँ पे हिंदू माउंटेन को क्या बोला जाता है, दो दो माउंटेन, देखो हिंदू माउंटेन है ये दो भागों में डिवाइड हो जाती हैं। एक अफगानिस्तान में जो जाती है इसको हम हिंदू कुश बोलते हैं, अफगानिस्तान जो पाकिस्तान में जाती है इसको हम क्या बोलते हैं जी, सुलेमान की पहाड़ियाँ, पर इसको पहले क्या बोला जाता है, कंधार की पहाड़ियाँ बोला जाता था, ठीक है जी। उसके बाद साम्राज्य साम्राज्य में हम मुख्यमंत्री पुरोहित की नियुक्ति, उसके पूर्व चरित्र को काफ़ी जांचा परखा जाता था, इसको उपदा उपदा परीक्षण कहा जाता है। जैसे देखिए जी आज एग्जाम देते हैं तो हमारे जीके, मैथ, रीजनिंग ये सारे टेस्ट किए जाते हैं। इसी तरह से जब ये राज्य में कोई मुख्यमंत्री बनता है, जो कोई राजा का पुरोहित बनता है, सबसे उच्च दर्जा होता था किसी भी ऑफिसर का, पुरोहित बनते थे वो, तो उनको काफ़ी जांचा परखा जाता था, काफ़ी उनके टेस्ट होते थे, तो उसको हम उपदा परीक्षण के नाम से जानते हैं। उसके बाद सम्राट की सहायता के लिए मंत्री परिषद जरूर होती थी, क्योंकि उनके द्वारा ये सारा काम करते थे और उनके सदस्य आपको बारह हो सकते हैं, सोलह हो सकते हैं, बीस हो सकते हैं। अर्थशास्त्र में शिस्तक अधिकारी के रूप में तीर्थ का उल्लेख मिलता है, जिन्हें महापात्र कहा जाता है, महामात्र कहा जाता था। जो अर्थशास्त्र के बारे में ज्ञान रखता था उसको महामात्र के नाम से जाना जाता था। तो उसकी जो संख्या होती थी वो अठारह होते थे। जो अर्थशास्त्र के जो जसूस होते थे उसको चर कहा जाता था। उसके बाद ठीक है जी, अशोक के समय में मौर्य साम्राज्य में प्रांतों की संख्या पाँच होती थी, पूरे पांच प्रांत थे। इन प्रांतों को हम चक्कर कहा, चक्कर कहते थे इसके टाइम पे, ठीक है जी। तो ये प्रांत जो होते थे स्टेट, जिसको आज जैसे इंडिया है तो इस इंडिया को पांच भागों में टोटल डिवाइड किया गया था, जिसको चक्कर के नाम से जाना जाता था। तो इसकी तरह इससे मौर्य ने क्या किया था, उप उपरांत जो उत्तर पथ में था, जो जो मौर्य वंश के टाइम पे, अशोक के टाइम पे जो पांच प्रांत थे वो कौन कौन से थे। उत्तर में दो वो कौन से थे, तक्षशिला प्रांत, ठीक है जी। तो अवंती वाला जो मध्य में था उसको उज्जैनी बोला जाता था, कलिंग में था उसको तोसली प्रांत बोला जाता था, जो दक्षिण में था उसको सूरा सुवर्णागिरी बोला जाता था, और प्राची पूर्व में था जिसको हम बोलते हैं इलाहाबाद के पास जो पाटलिपुत्र वाला है इसको पाटलिपुत्र प्रांत बोला जाता है। ये पांच प्रांत थे, ये याद आपने रखने हैं।
उसके बाद अशोक ने अशोक के प्रांतों के प्रशासक को जो कुमार होते थे और उसके आर्यपुत्र होते, आर्यपुत्र बोला जाता क्योंकि हर कोई पर्सन अपने आप को आर्य कहलाना चाहता है। तो इसके जो अशोक के जो बेटे थे उसको कुमार बोला जाता था, इसको राष्ट्रिक भी कहते थे। ठीक है जी। प्रांतों का विभाजन विषय में किया गया था, इसको विषयपति के रूप में, क्योंकि प्रांतों को फिर आगे डिवाइड किया गया, जैसे आज स्टेट होती है उसको जिलों में डिवाइड किया जाता है, उसकी तरह से इसको विषय के रूप में डिवाइड किया जाता था, उसको विषयपति बोलते जैसे आज जिले को कंट्रोल करता है डीसी, इसी तरह से वहाँ पे विषयपति होता था। तो इसी तरह से प्रशासन की सबसे छोटी इकाई जो होती थी वो थी ग्राम। ये पहले भी आप हड़प्पा सभ्यता में भी देख लो, इंदस वैली में भी देख लो, ये ग्रामी और सबसे छोटी इकाई होती है। इसका जो मुखिया होता है उसको ग्रामिक बोला जाता है। वहाँ पे ग्रामीण बोला जाता था जस्ट इंदस वैली में सिविलाइजेशन में, यहाँ पे इसको ग्रामिक बोला जाता है। ठीक है जी। तो प्रशासकों का सबसे जो छोटा, प्रशासकों में सबसे छोटा होता था उसको गोप बोलते थे, जो कि दस ग्रामों का शासन संभालता था। अब दस गाँव जिसके अंडर होते थे वहाँ पे कुल होता था, वैदिक सिविलाइजेशन में कुलपति होता था। तो यहाँ पे क्या जी, वो गोप के इसकी जो जो पोस्ट है उसको गोप बोला जाता है। तो इसी तरह से मैक्सनीज के अनुसार नगर का जो प्रशासन है वो तीस राज तीस सदस्यों के एक मन, मन, मंडल के रूप में होता है। मैक्सनीज की बुक जो होती है जी उसके अंदर इंडिका के अंदर ये बताया गया, क्योंकि पाटलिपुत्र के बारे में उसने काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया। अगर इसको ऑफलाइन क्लासेस में हम काफ़ी डिटेल में डिस्कस करते हैं तो तीस तीस व्यक्ति होते थे जो एक पूरा मंत्री परिषद है जिसमें पाँच छः समितियां बनाई गई हैं पाँच पाँच लोगों की। ये क्वेश्चन बहुत बारी पेपरों में आया कि अशोक के टाइम पे तीस मेंबरों की समितियां बनाई गई थी, एक कमेटी के अंदर कितने मेंबर हुआ करते थे, तो पाँच मेंबर होते थे। तो कमेटियाँ कितनी थी, छः थी। ये याद रखना है, ये कन्फ्यूजन मत कर लेना वहाँ पे। ठीक है जी। इसी तरह से हम बात करते हैं जी बिक्री कर के रूप में, बिक्री कर के रूप में मूल्य का दसवां भाग वसूला जाता था। बिक्री कर जितना भी करोगे तो जो कहते हैं ना सेल टैक्स कितना होता सी उस टाइम, उसके टाइम पे दस दस भाग होते थे। तो इसको बचाने वाले को मृत्युदंड दिया जाता था, वहाँ पे इसको डेथ सेंटेंस के नाम से सजा दी जाती थी। मैक्सनिक के अनुसार इसको एग्रोनोमाइक मार्ग निर्माण के नाम, जैसे जो आज पीडब्ल्यूडी की वाले जो सड़कें बनाते हैं, इंजीनियर जो बनाते हैं सड़कें, उनको हम एग्रोनोमाइक के नाम से जानते थे उस टाइम के ऊपर, जो ये मैक्सनीज ने बताया। ठीक है जी। तो जस्टिन जस्टिन एक हिस्टोरियन है जी, इसने बोला है कि चंद्रगुप्त मौर्य की सेना लगभग पचास हज़ार अधिकारी अश्वारोही होते थे, घोड़ों के ऊपर सवार होने वाले पचास हज़ार थे, नौ हज़ार हाथी थे और आठ हज़ार रथ थे। ठीक है जी। तो प्लूटार्क और जस्टिन के अनुसार चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त ने नंदों की पैदल सेना से तीन गुना अधिक सेना रखी थी। देखो जी, आपने पता होगा नंद वंश का सबसे बड़ा महान शासक होता है जी महापद्मानंद। उसकी जितनी सेना थी उससे तीन गुना सेना थी ज़्यादा चंद्रगुप्त मौर्य के पास, जो जिसने कारण इसने उत्तर भारत को सभी को जीत लिया था। युद्ध युद्ध क्षेत्र में सेना का नेतृत्व करने वाला अधिकारी नायक कहलाता था, ये आपने याद रखना है। तो सैन्य का विभाग का सबसे बड़ा अधिकारी जो होता था सेनापति होता था, ये आपने याद रखना है। सेनापति जिसको बोलते हैं कि कोई भी सेना होती है उसको लीड करने वाला जो पर्सन होता है वो कौन होता है, सेनापति होता है। तो मैक्सनीज के अनुसार मौर्य सेना का रख रखाव पांच सदस्यीय टीम करती थी जिसमें छः समितियाँ थीं। आपको पता है कि सेना सेना का एक, आपको मैंने बताया कि तीस तीस मेंबर हैं, पाँच छः कमेटियाँ हैं, उसमें एक कमेटी क्या करती थी जो सेना का रख रखाव करती थी। तो मौर्य प्रशासन में गुप्तचर को हम महामात्य सर्प के नाम से भी जानते हैं, ठीक है जी। तो अर्थशास्त्र में गुप्तचर को गूढ़ पुरुष के नाम से जाना जाता है। गूढ़ पुरुष, जैसे आज सीआईडी होती है, सीबीआई है, इस तरह से ये लोगों को उस टाइम पे गूढ़ पुरुष बोला जाता था, ठीक है जी। ये एक स्थान के ऊपर रहकर कार्य करने वाले गुप्तचरों की संस्था होती थी। उसके बाद एक स्थान से दूसरे स्थान पर भ्रमण करके करने वाले को हम गुप्तचर को हम संचार बोलते थे। संचार, आपको पता है आज भी कम्युनिकेशन बोलते हैं कि एक एक जगह से दूसरी जगह पे बात करनी हो तो हम उसको कम्युनिकेशन संचार ही बोलते हैं। तो इस टाइम पे भी यहाँ वहाँ पे भी इसी तरह से होता था। अशोक के समय में जनपदीय न्यायालय के न्यायाधीश को राजू बोला जाता था। अब जो आज सुप्रीम कोर्ट का जज जिसको बोलते हैं, इसको उस टाइम पे राजू को बोला जाता था। सरकारी भूमि को सीता भूमि बोला जाता था। ये आपको पता है जो भूमि उपजाऊ होती है, कल्टीवेटेड लैंड जो होती है, उसको हम क्या बोलते थे, सीता भूमि बोलते थे। उसके बाद बिना वर्षा वाली अच्छी खेती होने वाली भूमि को हम आवेदक मात्रक बोलते हैं। अब कई भूमि ऐसी होती हैं, जैसे आपने देखा होगा भी जैसे मरुस्थल वाली भूमि है, इसके अंदर बाजरा वगैरह इस तरह की फसलें होती हैं, इस तरह की भूमि को हम आवेदक मात्र देव मात्रक बोलते थे, ठीक है जी। मैक्सनीज के अनुसार राज्य जो भारतीय समाज था वो सात भागों में विभाजित था। ये एक गलत तथ्य है जी, उस टाइम पे काफ़ी इसने ऐसी बातें भी लिख रखी हैं, तो ये जो हमारे काम की नहीं है। तो इसमें जैसे इन्होंने बोला कि दार्शनिक होते थे, किसान होते थे, हहीर होते, कारीगर होते थे, सैनिक होते थे, निरीक्षक होते थे, सभासद होते थे। ये सात तरह में इसने अपने समाज को भारी डिवाइड किया है। ये मैक्सनीज की बुक बोल रही है इंडिका, बट वैदिक सिविलाइजेशन में ये लोग चार प्रकार के थे, ठीक है जी। ये फर्क होता है बस ये मौर्य वंश के और उनमें। स्वतंत्र वेश्यावृत्ति को अपनाने वाली महिला को हम रूपा जीवा के नाम से जानते थे। जो आज वैश्यावृत्ति जो लोग जो औरतें करती हैं उनको हम उस टाइम पे रूपा जीवा बोलते थे, ठीक है जी। उसके बाद नंद वंश के विनाश के विनाश करने में चंद्रगुप्त मौर्य ने कश्मीर के राजा प्रवर्तक की सहायता से की थी। नंद वंश को खत्म किसके द्वारा, किस किल की हेल्प, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य ने कोई अकेले तो काम किया नहीं, उन्होंने उन्होंने कौटिल्य का भी साथ लिया था। फिर राजा प्रवर्तक थे जो कश्मीर के राजा थे वो भी धनानंद से तंग थे, तो इन्होंने सभी ने मिलकर धनानंद को हराया था, ठीक है जी। उसके बाद मौर्य वंश का शासन एक सौ सैंतीस वर्षों तक रहा है, लगभग इन्होंने 140 साल तक ये राज किया है इनके राजाओं ने। तो मौर्य वंश का जो अंतिम राजा था वह था बृहद्रथ। इसकी हत्या की थी इसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग के द्वारा, और उन्नीस सौ पचासी ईसा पूर्व में मगध का फिर ये शुंग वंश के शासन का स्टार्टिंग हो जाती है। तो I hope कि आपको ये सारा समझ आ गया होगा। उसके बाद हम देख लेते हैं जो पांच सेनाएं थी, पांच समितियाँ बनाई गई थी। पहली सेना थी जो जल सेना को देखती थी, द्वितीय थी वो यातायात के साधनों को देखती थी, जो तीसरी समिति थी वो पैदल सेना को देखती थी, चतुर्थ सेना जो बनती थी वो क्या करती थी, अश्वारोही जो घोड़े के ऊपर होते थे उनकी सेना को देखती थी। पंचम होती थी गज सेना जिसमें हाथी के ऊपर रहने वाले लोगों को देखती थी। षष्ठ जो छठवीं सेना जो कमेटी थी उसमें क्या होता था, रथ सेना को देखती थी। इस तरह से पांच समितियां जो तीस मेंबर थे ये सेना को ही कंट्रोल करते थे सारे, ठीक है जी, पांच पांच मेंबर। और इसी तरह से ये पांच समितियां और जो बनाई गई थी, जो जो और समितियां थी वो कौन सी, प्रथम थी जो उद्योग और शिल्प के कार्य में जी इंडस्ट्रियलाइजेशन को देखने के लिए एक समिति होती थी। दूसरी होती थी विदेशों की देखभाल करने वाले, जैसे मैक्सिमम बाहर से आया था, इस तरह के जो लोग बाहर से आते थे इस तरह की इनको देखभाल के लिए होती थी। तृतीय जो होती थी जन्म मरण का विवरण रखने वाले, जैसे आज होता है ना हमारे देश में बर्थ और डेथ वाली जो जो कैलकुलेशन करते हैं हम सेंसस को बनाने के लिए, इस तरह से ये तृतीय जो तीसरी समिति होती थी। चौथी समिति होती थी व्यापार और वाणिज्य की देखभाल करने वाले, ठीक है जी। पंचम होती थी निर्मित वस्तुओं के विक्रय का निरीक्षण करने वाले, जो आपने प्रोडक्ट बनाया उसकी मैन्युफैक्चरिंग आपने किया, वो कितने प्रोडक्ट के ऊपर आपको कितना उसके पैसे लगे हैं उसके अकॉर्डिंग उसका मूल्य निर्धारण किया जाता था। जो छठवीं समिति होती थी वो बिक्री कर को वसूल करती थी, टैक्स कलेक्ट करती थी। तो आइए जी हम इनके जो मंत्री अर्थशास्त्र में वर्णित तीर्थ जो थे, इनके बड़े बड़े मंत्री थे, इनकी जितनी बड़ी बड़ी पोस्टें थी उनको क्या क्या बोला जाता था मौर्य साम्राज्य के अंदर, इनके जो सोशल कल्चर था उनके बारे में देख लेते हैं। सबसे बड़ा किसी राज्य के अंदर वो क्या होता था, प्रधानमंत्री, जो राजा को मुख्य सलाह दे रहा है, मंत्रिपरिषद का प्रधान। पुरोहित होते थे जो धर्म और दान विभाग के प्रधान होते थे, जो धर्म और दान विभाग के बारे में बताने की बात करते हैं वो सारे पुरोहित होते हैं। सेनापति सेना विभाग को संभालता है। युवराज होते हैं जो राजा के पुत्र होते हैं, इसको राजपुत्र बोलते हैं। दौवरिक द्वारकिया जो होते हैं वो राज्य द्वार के मेन रक्षक होते हैं, जो मेन के कोई राज्य के अंदर आ रहा है जब बाहर जा रहा है उसके बारे में। अंतर्वैदिक जो राज्य के अंदर वाली सेना को कंट्रोल करने वाला अधिकारी होता था। समाहर्ता होता था जो आय की संग्रह करता करता था। इकोनॉमिक्स के बारे में सभी चीज़ें को कलेक्ट करना किसका काम था जी, समाहर्ता के बारे में। सन्निधाता, सन्निधाता होता था राजकीय कोष के विभाग करना, जो आपका आपको पता है ट्रेजर्स जो जो खजाना होता है उसकी जो देखभाल करना वो किसके अंदर होता था, सन्निधाता के अंदर। प्रशासता, ये कारागार कारा, कारागार जो जो आपकी जेलें होती हैं उसकी देखभाल करने के लिए कौन होता था, प्रशासता होता था। प्रदेशती, ये कमिश्नर होते थे। किसी राज्य के अंदर आपको पता है कि रीजनल कमिश्नर बनाए जाते हैं किसी भी एरिया के अंदर, जैसे अब पंजाब को पाँच छः डिवीज़न में विभाजित किया गया तो इसके एक डिवीज़न के ऊपर एक कमिश्नर है, इसी तरह से वहाँ पे कमिश्नर होते थे। पौर होते थे नगर के कोतवाल, नगर के कोतवाल जिसे एक थाना होता है, थाने के अंदर जो कोतवाली होती है एक इंस्पेक्टर जो होता है उसको पौर बोला जाता था। व्यवहारिक व्यवहारिक के लिए मुख्य न्यायाधीश होता था। नायक क्या होता था जी, नगर नगर के रक्षक के लिए क्या होता था, जैसे आज किसी सिटी के अंदर एक, एक कमेटी होती है उसके ऊपर नगर परिषद होती है, जिसी तरह से वहाँ पे भी क्या होता था, नायक होता है, इसको नगर रक्षा का अध्यक्ष बोला जाता था। कमरा कर्मातिक जो उद्योग और कारखानों की रक्षा करता था उनके बारे में सोचता था, उसके बारे में उसको बोलते हैं। उसके बाद मंत्री परिषद, उसका अध्यक्ष होता था, मंत्री परिषद का भी अपना अध्यक्ष होता था। दंडपाल, जिसको जो आपको पता है, जिसको हम जो दंड देने वाले लोग होते थे जो सेना में, वो उनको हम कहते थे। उसके जो दुर्गपाल, दुर्ग रक्षक होते थे जो किले की रक्षा करते थे। अंतपाल होते थे सीमावर्ती रक्षकों की, दुर्गों की रक्षा करते थे। जो दूर दूर के किले थे जो इसी राज्य के अंडर में थे उनकी रक्षा करने के लिए दुर्ग सीमावर्ती दुर्ग के रक्षक अंतपाल होते थे। I hope कि आपको ये सारा अब मौर्य वंश के बारे में समझ आ चुका है कि इस वीडियो में हमने काफ़ी डिटेल के अंदर अशोक के बारे में भी पढ़ा है। तो ये तीन राजा ही बेसिकली हम पढ़ते हैं। एक तो पहले फाउंडर पढ़ते हैं, लास्ट वाला राजा पढ़ते हैं और सबसे महान राजा पढ़ते हैं। तो ये तीन बेसिकली राजा हम किसी राज्य के अंदर पढ़ते हैं, उसकी राजधानियाँ पढ़ लेते हैं, उसके कल्चर को ले देख लेते हैं, उसके पॉलिटिकल एस्पेक्ट में देख, सोशल कल्चर, ये सारे एस्पेक्ट को हमने अच्छी तरह से इसके अंदर समझा है। I hope कि आपको सभी को समझ आया होगा। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like share subscribe to everyone. Like subscribe channel को जरूर करें और इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर जरूर भेजें। और इसी तरह की इसकी आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, उसको वहाँ पे व्हाट्सएप लिंक है, वहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, तो आपको वहाँ पे पीडीएफ सेंड कर दी जाएगी इसी बुक की। Thank you for watching, happy learning to all.